हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लेकर आ चुके हैं क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए इंग्लिश का पेपर, जो कि आपका आज हो चुका है ये पेपर। तो इसके हम आपको पूरा डिटेल से क्वेश्चन आंसर बताने जा रहे हैं। एक बार आप मिला जरूर लीजिएगा किस प्रकार से आपका ये पेपर रहा, कौन से आपके क्वेश्चन डिफिकल्ट रहे, कौन से बिल्कुल ईजी थे। तो आपको हम इसमें आपको पूरा सेट ए के बताने जा रहे हैं, क्वेश्चन आंसर इंग्लिश पेपर के हैं, तो आप मिला लीजिएगा। देखिए यहाँ पे आपका जो कि सेट ए रहा था, सेट ए आपसे पूछा गया था, यहाँ पे रीडिंग रहा था। रीडिंग इसके लिए आपकी ग्रामर से और आपकी जो कि पोएट पोएम वगैरह से ली गई थी आपका, जो कि क्वेश्चन फर्स्ट में हो जाएगा रीड द फॉलोइंग पैसेज, जो कि पैसेज और यहाँ पे आपको रीड करके इसके आंसर आपको सॉल्व करना था। तो आंसर यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा बड़ा पैसेज था, आपको टाइम जरूर लगा होगा ढूँढने में, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल ईजी था। ये परीक्षा अध्ययन में से पूरे ही आए थे, परीक्षा अध्ययन में से आपको पूरे दिए गए हैं ये पैसेज जो कि आपको दिए गए थे पूरे पैटर्न के अकॉर्डिंग। और यहाँ पे देख सकते हैं ये आपको दो से तीन आपको ये अलग अलग आपको एम सी क्यू टाइप में पूछे गए थे, तो आपको ये टिक करना था, इसमें करेक्ट आपको निकालना था रीड करके। तो ये इस प्रकार से आपके क्वेश्चन रहे थे। तो आपको ये आई होप आपने ये पूरे कर लिए होंगे क्वेश्चन, दस क्वेश्चन थे, तो बिल्कुल ईजी थे, ज़्यादा कठिन नहीं थे। आपको पूरे उसी में से दिए गए थे, पैसेज में से आपको ढूंढ के आसानी से मिल ही गए होंगे। इनके आंसर आपको हम आपको जल्दी ही बता देंगे, जो कि आपको वेबसाइट पर दे प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आपको टेलीग्राम पर भी आपको पूरे क्वेश्चन आपका उसका आंसर का पूरा पीडीएफ फॉर्म में आपको दे दिया गया है, तो वहाँ से आप जरूर विजिट कर लीजिएगा, क्वेश्चन मिला लीजिएगा। और यहाँ पे आपको फिलहाल हम पैटर्न बता देते हैं किस प्रकार से आपका ये आया था। तो देख सकते हैं सेट बी यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। सेट बी में राइटिंग स्किल थी, राइटिंग स्किल
देखिए बच्चों, आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र पे आ जाना और यहाँ पे आपको इंडिया पब्लिकेशन आपको सर्च कर लेना है। इंडिया पब्लिकेशन जो कि हमारी ऑफिशियल साइट है, यहाँ पे आप विजिट करके जो कि इंग्लिश पेपर के सारे क्वेश्चन आंसर का पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे सर्च का ऑप्शन नीचे दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे। तो सर्च करके आप क्लास ट्वेल्थ का इंग्लिश का पेपर आप विजिट करके पीडीएफ जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा आंसर पेपर का। तो यहाँ से आप आसानी से मिला लीजिएगा। और इसके बाद हम आपको बता देते हैं जो कि आपको टेलीग्राम पर भी आप ज्वाइन करके डाउनलोड जरूर कर लीजिएगा अपना आंसर का पेपर।
में आपसे क्या पूछा गया था यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जो आर्टिकल दिया गया था न्यूज़पेपर के बारे में, जो कि यहाँ पे इसका टॉपिक दिया गया था, देख सकते हैं सोनिया निगम के बारे में यहाँ पे, और जो कि न्यूज़ यहाँ पे न्यूज़ चैनल के बारे में ये आर्टिकल था, तो आपको ये लिखना था सेविंग द अर्थ. तो इस प्रकार से आपको ये लिख देना था एक आर्टिकल बना के न्यूज़पेपर का। और दूसरा आपसे पूछा गया था 200 वर्ड में यहाँ पे आपसे जो कि आपसे पूछा गया था पैराग्राफ पूछा गया था 200 शब्द का, जो कि study the three languages in at your school. तो आपको थ्री लैंग्वेज के बारे में आपको लिखना था कुछ, उसके बारे में पैराग्राफ। और ये देख सकते हैं यहाँ पे जो कि फोर्थ नंबर का आपका आता है यहाँ पे, जो कि नोटिस पूछा गया था फोर्थ नंबर की एक्सरसाइज में। यहाँ पे जॉन अब्राहम जो यहाँ पे देख सकते हैं अब्राहम जॉन दिया गया है साइंस क्लब के बारे में, स्कूल के बारे में आपको नोटिस लिखना था। और इसके अलावा आपका आता है उसी में और करके दिया गया है, जो कि यहाँ पे भी आपको न्यूज़पेपर के बारे में आपको लिखना था, जो कि आपको पब्लिश किया गया है लोकल पब्लिश न्यूज़पेपर, उसके बारे में ये आर्टिकल पूरा लिख देना था। फिर इसके बाद आपका फिफ्थ नंबर की एक्सरसाइज में आती है लेटर, जो कि लेटर राइटिंग यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया था। ये पूरा जो कि परीक्षा अध्ययन में से पूरा आया है, तो उसी में से बिल्कुल ईजी पेपर था, ज़्यादा कठिन नहीं रहा, और करके भी दिया गया तो ये भी आपको लिख देना है, ठीक है। इसके बाद सेट सी शुरू हो रहा है, सेट सी में आपकी ग्रामर आती है। यहाँ पे ग्रामर में do as directed, fill in the blanks वगैरह पूछे गए हैं, तो यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स आपसे पूछे गए हैं, देख सकते हैं यहाँ पे the boy dash the along every day, तो इस प्रकार से आपको ये लिख देना था। इसमें आंसर भी दिए गए हैं तो आंसर आपको लिख देना था, ठीक है। आंसर इसमें से आपको करेक्ट करके चार ऑप्शन दिए गए थे, इनमें से आपको आंसर करेक्ट करेक्ट आपने लिख ही दिए होंगे। और इसके अलावा आते हैं यहाँ पे do डायरेक्ट, जो कि यानी फाइव करना था आपको, सात दिए गए तो पाँच करना था, तो यहाँ पे आपको पाँच दिए गए इस प्रकार से, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। Sita Sita does not singing, यहाँ पे सिंग हो जाएगा तो सी Sita does not singing हो जाएगा। यहाँ पे आपको इस प्रकार से वर्ब लिख देना है, सेंटेंस चेंज करके लिखना था। फिर mister Gupta teacher teachers us Hindi, तो ये आपको लिखना था, वॉइस में आपको कन्वर्ट करके लिखना था, ठीक है। तो इस प्रकार से अलग अलग दिए गए हैं। फिर थर्ड वाले में दिया गया है rewrite using unless in the place of if, तो इस प्रकार से इफ़ लगा के ये क्वेश्चन आपको आंसर बनाना था। तो ये अलग अलग दिए गए हैं छः से सात क्वेश्चन। और लास्ट वाले में आपको यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, तो इनमें से आपको एक जो कि हो जाएगा राजू राइट करके आपको यहाँ पे अलग अलग कैन नाइदर आपको अलग अलग लगा के आंसर बनाना था इसका। तो आपको ये करेक्ट था आप लिख लीजिएगा, टेलीग्राम पे आपको दे ही दिया है उसका आंसर पेपर। फिर यहाँ पे लास्ट की एक्सरसाइज आती है जो कि यहाँ पे क्वेश्चन आंसर आते हैं। क्वेश्चन आंसर आपको यहाँ पे थर्टी वर्ड्स में दिए गए थे। इसके बाद आपका आता है यहाँ पे जो कि अगला क्वेश्चन, तो यहाँ पे कोई दो करना था आपको तीन में से, जो कि आपको यहाँ पे तीस वर्ड में लिखना था, ठीक है। अब बिल्कुल ईजी क्वेश्चन है और यहाँ पे आपको दस में क्वेश्चन भी दिया गया है, तो आपने आई होप पूरे कर ही लिए होंगे क्वेश्चन जितने पूछे गए थे। बिल्कुल पेपर ज़्यादा टफ नहीं था वैसे, लेकिन आपने करा होगा तो अच्छा मार्क्स बिल्कुल आने वाले हैं आपके। पूरे क्वेश्चन आपने अटेंड करे होंगे तो, और हालांकि आप छोड़ के भी नहीं आए, जैसे आप छोड़ के भी आते होंगे तो आपने अटेंड जरूर करा होगा, वो क्वेश्चन अटेंड अच्छा किया होगा तो आपका अच्छे मार्क्स जरूर मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका पेपर था, तो मैंने आपको बता दिया है। और वेबसाइट पर विजिट कर लीजिएगा, वहाँ पे इसका आंसर का भी पीडीएफ पूरा प्रोवाइड कर दिया गया है, तो वहाँ से आपको इसका आंसर का पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सो मिलते हैं नए वीडियो के साथ। So thank you so much.